ये हमारे हॉस्पिटल की कैथ लैब है। इसी कैथ लैब में जो भी हार्ट के मरीज़ होते हैं, जिनकी जांच होनी हो, हार्ट अटैक आया हो, उनकी एंजियोग्राफी की जाती है। एंजियोग्राफी के बाद अगर स्टेंट्स की ज़रूरत है, स्टेंट्स डाले जाते हैं। साथ में वो पेशेंट्स जिनका पेसमेकर की नीड होती है, पेसमेकर इंसर्शन भी जो है उसको डाला जाता है इसी मशीन की हेल्प से। सो ये एक स्टेट ऑफ आर्ट टेक्नोलॉजी है और हमारे हॉस्पिटल में है। और आप जो भी पेशेंट्स जिनको हार्ट डिजीज़ है, जिनको हार्ट के रिदम की एबनॉर्मेलिटीज़ हैं, धड़कन तेज़ होती है, घबराहट होती है या चक्कर आते हैं because of any problem with the heart rhythm, वो हमारे पास आ सकते हैं और हम उनको यहाँ पे चेक कर सकते हैं।
नमस्कार, द पब्लिश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं वरुण शर्मा। आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए Dr. Saqib मौजूद हैं, जो कि केडी अस्पताल में हृदय विशेषज्ञ हैं और आज ही इन्होंने केडी अस्पताल ज्वाइन किया है। और बात करूँ तो किश्तवाड़ Chenab Valley से ताल्लुक़ रखते हैं और पहले हृदय विशेषज्ञ हैं जो कि Chenab Valley से आते हैं। और आज इनसे खास बातचीत करेंगे और जानेंगे कि केडी अस्पताल की स्पेशलिटी क्या है। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
पहले तो आपको मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा कि आज आपने केडी अस्पताल ज्वाइन किया है, आपको बहुत बहुत मुबारक आपको।
Thank you so much.
Doctor साहब, आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि क्या स्पेशलिटी है केडी अस्पताल की, क्योंकि आज आप, आप एक Cardiologist हो, क्या ख़ास आपको मिलेगा अगर पेशेंट यहाँ पे आता है, क्या ख़ास चीज़ मिलेगी उनको यहाँ पे?
देखिए, ये अपने टाइप का एक पहला हॉस्पिटल है Jammu में। इसके अलावा भी कुछ प्राइवेट सेटअप्स Jammu में आए, जैसे कि नारायणा हॉस्पिटल है, बट वो थोड़ा Jammu से आपको आउटस्कर्ट्स में बाहर जाना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
ये Jammu सिटी के अंदर पहला ऐसा हॉस्पिटल है जो अंडर वन रूफ आपको सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहा है।
हम्म।
इस हॉस्पिटल में न सिर्फ कार्डियोलॉजी पर हर एक सुपर स्पेशलिटी जो है वो मौजूद है, अवेलेबल है। इसलिए पेशेंट्स यहाँ आ सकते हैं और अपना कंप्रहेंसिव चेकअप करवा सकते हैं और उससे उनको फ़ायदा होगा और हमारी पब्लिक को फ़ायदा होगा।
इससे पहले आप कहाँ पर प्रैक्टिस करते थे, क्योंकि आज ही आपने जो है वो केडी अस्पताल ज्वाइन किया, इससे पहले आप कहाँ पर प्रैक्टिस करते थे आप?
आ, मैं इससे पहले मेदांता मतलब मेडिसिटी जो गुड़गांव में है, जो कि हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, मैं वहाँ पे एज अ कंसल्टेंट कार्डियोलॉजी काम कर रहा था। बट चूँकि हमारे यहाँ पे इस तरह का हॉस्पिटल आ गया तो मैं चाहता हूँ कि अपनी वो जो एक्सपर्टीज़ है, जो कि चीज़ें हम वहाँ कर रहे थे, ये यहाँ पे आके अपने लोगों को इस चीज़ का फ़ायदा हम पहुँचा पाएँ और इससे हमारी पब्लिक को भी फ़ायदा होगा और हमारा हेल्थ सेक्टर जो है वो ग्रो करेगा।
आपसे एक सवाल करना चाहूँगा केडी अस्पताल की अगर मैं बात करूँ, इससे और भी बहुत सारे Jammu कश्मीर में अस्पताल हैं, पेशेंट्स वहाँ पर अपना इलाज भी करवाते हैं। इस अस्पताल की किस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या कारण है, क्यों पेशेंट आपके पास यहाँ पर आए, ऐसी क्या खास चीज़ है आपके पास?
आ, जो भी मैं आपको इस हॉस्पिटल के बारे में बताना चाहता हूँ वो ये है कि यहाँ पे स्टेट ऑफ आर्ट टेक्नोलॉजी, जब पेशेंट्स यहाँ आएंगे वो देखेंगे, फील करेंगे कि हमारे पास कितना बड़ा डिफरेंस है। आ, अगर मैं ये भी आपसे बोलूँ कि ये first of its kind Jammu Kashmir का पहला इस तरह का प्राइवेट हॉस्पिटल है तो ये बात भी गलत नहीं होगी।
टॉप ऑफ the end जो सारी फैसिलिटीज़ लोगों को दिल्ली जाके लेनी पड़ती थी, पंजाब जाके लेनी पड़ती थी, उस सब के लिए लोगों को अब इतना दूर नहीं जाना होगा। हम ये सब चीज़ें आपको, वो सब ट्रीटमेंट्स यहीं पे प्रोवाइड करेंगे। यही मैं लोगों से कहना चाहता हूँ और साथ में एक एश्योरेंस देना चाहता हूँ कि आपको यहाँ पे बहुत अच्छे से ट्रीट किया जाएगा। और अगर कोई भी आपके जहन में इस तरह के सवालात हों कि प्राइवेट सेटअप में कैसा रहेगा, क्या रहेगा, तो you visit this place once और आप फील करेंगे कि we are the difference.
एक सवाल आपसे करना चाहूँगा, अगर किसी को घर पर ही हार्ट अटैक होता है या हार्ट की कोई परेशानी होती है और वो अस्पताल तक जाने में सक्षम नहीं है, तो सबसे पहले वो क्या, कौन सा इलाज करे अपने घर बैठे ताकि वो अस्पताल तक कम से कम पहुँच सके?
देखिए, हार्ट अटैक के कुछ लक्षण होते हैं, सिम्टम्स होते हैं। अगर आपको बहुत तेज़ छाती में दर्द हो रहा है, अचानक सांस फूलना शुरू हो रहा है, सडनली पसीने आ रहे हैं, अनईजी फील कर रहे हैं और आपको ऑलरेडी कोई हार्ट की डिजीज़ है, तो पहले कुछ मेडिसिन्स होती हैं जिसे कि इकोस्प्रिन कहते हैं, जो कि एक ब्लड थिनिंग मेडिकेशन जो एक आम आदमी की ज़ुबान में कहा जाता है, उसको अचीव करना होता है, ठीक है। और उसके अलावा एक टैबलेट होती है जिसे स्टैटिन कहते हैं, एटोरवास्टैटिन होती है, रोजुवास्टैटिन होती है, अगर वो आपके पास अवेलेबल है उसको इनिशियली ले लीजिए। और उसके बाद सबसे पहला काम आपने यही करना है कि आपने अपने नियर बाय हॉस्पिटल के लिए रश करना है और ऐसे हॉस्पिटल के लिए जहाँ पे जाके आपको छोड़ ना दिया जाए, at the mercy of God. आप ऐसी जगह जाइए जहाँ पे कि डॉक्टर आपके लिए अवेलेबल हो, जैसे कि हम यहाँ पे मौजूद हैं। आप किसी भी समय कभी भी आपको छाती की कोई तकलीफ़ होती है, छाती में दबाव होता है, भारीपन होता है, आप कुछ ना सोचें, आप हमारे पास आएँ, हमें मौका दें और हम डेफिनेटली आपको फील कराएंगे कि yes, we are the difference.
Heart attack के की बात करूं, लक्षण क्या रहते हैं, क्या कारण है कि क्या-क्या लक्षण होते हैं हार्ट अटैक के?
देखिए, हार्ट अटैक का सबसे कॉमन लक्षण जो होता है वो छाती में दर्द, दबाव, भारीपन, अनईजीनेस, टाइटनेस, ये होता है। और ये आजकल सिर्फ सीमित नहीं रहा है सिर्फ ओल्ड एज में, आजकल हम देख रहे हैं कि नया ट्रेंड है कि यंगर पॉपुलेशन भी इसके लपेटे में आ रही है। अगर आपकी छाती में दबाव, भारीपन, सांस फूल रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, धड़कन बहुत ख़राब लग रही है, इर्रेगुलर लग रही है, आपको लग रहा है कि कुछ मेरे साथ ठीक नहीं है, पसीने आ रहे हैं, इसे बिल्कुल इग्नोर ना करें। खुद से इसके जवाब ना ढूंढें कि आप अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए बोलें कि ये गैस्ट्रिक सिम्टम हो सकता है, मैंने कुछ खा लिया उसके कारण हो सकता है। This could be a heart attack. और जब भी इस तरह के लक्षण आपको लगें तो आपने सबसे पहला काम यही करना है कि आपने हॉस्पिटल में आना है, ईसीजी करवाना है। हम 24/7 आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल हैं, किसी भी समय आपको ना नहीं कहा जाएगा। आप यहाँ आइए, आपका थॉरो चेकअप होगा। और अगर गॉड फॉरबिड कोई ऐसा हार्ट अटैक वाला केस है जहाँ पे कि ईसीजी से हम पिक कर लेते हैं कि एक्यूट हार्ट अटैक है, तो without any delay, without any deferment आपका इलाज उसी समय शुरू किया जाएगा। और ये वही सेम इलाज है जिसके लिए लोग आज से पहले Jammu कश्मीर से बाहर जा रहे थे। और ये सब चीज़ें हम आपको यहीं पे प्रोवाइड करेंगे और will try our best to serve you.
शुरुआती तौर पे मैंने कहा कि आप Chenab Valley से आते हैं, Jammu कश्मीर का छोटा सा शहर, छोटा सा गांव है और पहले डॉक्टर हैं आप और हृदय विशेषज्ञ हैं आप, पहले डॉक्टर हैं वहाँ से निकले। तो आपने केडी अस्पताल ही क्यों ज्वाइन किया? आपने मेदांता में भी काम किया है, ऐसे क्या खास लगा आपको इस इस अस्पताल में कि आपने यही अस्पताल जो है वो चूज़ किया?
ना सिर्फ मेदांता में, काफ़ी सारी जगहों पे काम कर चुका हूँ। मेदांता में मैं रिसेंटली कंसल्टेंट था, बट ये सब चीज़ें जिसके लिए हम बाहर जा रहे थे काम करने के लिए, जो फैसिलिटीज़ हम चाहते थे, जब वो सब हमें यहाँ Jammu में मिल रही हैं, तो क्यों ना अपने लोगों के लिए कुछ किया जाए, अपने शहर में रह के उनके लिए कुछ किया जाए, रादर देन लोग भी परेशान, वो भी बाहर जा रहे हैं, डॉक्टर्स भी अच्छी फैसिलिटीज़ के लिए बाहर जा रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
So this is a great initiative जहाँ पे इस हॉस्पिटल में हर वो चीज़ जो कि बाहर एक अच्छे डॉक्टर को चाहिए काम करने के लिए, वो सब चीज़ें यहाँ पे मुहैया हैं, अवेलेबल हैं, और हम उन चीज़ों को यहाँ पे करके अपनी हेल्थ सिस्टम को रेवोल्यूशनाइज़ करेंगे।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
और मुझे उम्मीद है अगले चार पाँच सालों में किसी भी मरीज़ को जब हम ग्रो करना शुरू करेंगे, हम किसी को भी बाहर जाने के लिए जो है मजबूर नहीं करेंगे। We will treat them all here.
hmm. आखिरी में एक सवाल करना चाहूँगा, पब्लिश के जितने भी व्यूअर्स हैं, अगर आप आपके साथ कंसल्ट करना चाहते हैं तो किस तरह से आपसे बातचीत कर सकते हैं? अगर किसी ने अपना इलाज करवाना है तो किस तरह से आपसे संपर्क किस तरह से कर सकते हैं आपसे?
मैं यहाँ पे अवेलेबल हूँ इस हॉस्पिटल में एवरी डे, तो जब भी आपको कोई दिक्कत होती है, हमारा नंबर भी हम आपके साथ शेयर करेंगे, आप appointment बुक कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म।
हमारे साथ आप ईमेल के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं। appointment लीजिए, आइए हमसे मिलिए, कोई भी आपके हार्ट के इश्यूज़ हैं हमसे डिस्कस कीजिए, and we will try to find the answers और आपको हम ट्रीट करेंगे।
बिल्कुल, चलिए बहुत शुक्रिया आपसे बातचीत करने के लिए।
Thank you.
तो Jammu कश्मीर के लिए केडी अस्पताल एक नया तोहफा लेकर आया है, क्योंकि Jammu के शहर के बीचों बीच ये अस्पताल जो है वो ओपन हुआ है। अगर कोई भी व्यक्ति, किसी को अगर हार्ट की प्रॉब्लम है, किसी भी तरह की कोई दूसरी प्रॉब्लम है, तो वो केडी अस्पताल में आके कंसल्ट कर सकता है। नंबर जो है वो आपको कैप्शन में जो है वो बता देंगे। अगर आप कोई भी, कोई भी व्यक्ति जिसे हार्ट की प्रॉब्लम है वो Dr. Saqib से संपर्क कर सकता है। बन रहे हैं द पब्लिश के साथ। धन्यवाद।